राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 के चुनावी मैदान को फतेह करने और गहलोत सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवारों की पहली लिस्ट 40 उम्मीदवारों के नामों पर अंतिम मोहर। इन नामों की चर्चा करें तो बाड़मेर विधानसभा सीट से श्रीमती प्रियंका चौधरी, बाड़मेर एक महत्वपूर्ण विधानसभा सीट है जहां से प्रियंका चौधरी, सिवाना विधानसभा सीट से हमीर सिंह भायल, फलोदी विधानसभा सीट से श्री पब्बा राम, डूंगरगढ़ विधानसभा सीट से ताराचंद सारस्वत, बीकानेर ईस्ट विधानसभा सीट से श्रीमती सिद्धि कुमारी, भरतपुर विधानसभा सीट से भजन लाल शर्मा, कठूमर विधानसभा सीट से रमेश खींची, वेर विधानसभा सीट से श्री महेंद्र जाटव, नदबई विधानसभा सीट से कृष्णेंद्र कौर दीपा, बयाना विधानसभा सीट से श्रीमती रितु, श्री गंगानगर से जयदीप बिहानी, भादरा विधानसभा सीट से संजीव बेनीवाल, रतनगढ़ विधानसभा सीट से अभिनेश महर्षि, सुजानगढ़ से श्रीमती संतोष मेघवाल, अनूपगढ़ से श्रीमती शिमला बावरी, लक्ष्मणगढ़ विधानसभा सीट से हाल ही में BJP का दामन थामने वाले सुभाष महरिया, नवलगढ़ से विक्रम जाखल, झुंझुनू विधानसभा सीट से बबलू चौधरी, कोटपुतली से हंसराज पटेल, बांदीकुई से बागचंद, अलवर ग्रामीण से जयराम जाटव, सवाई माधोपुर से किरोड़ी लाल, वल्लभनगर से हिम्मत सिंह झाला, केकड़ी विधानसभा सीट से मिथिलेश या फिर शत्रु, यहाँ पर दो नाम आ रहे हैं, एक श्री मिथिलेश और एक श्री शत्रु। इसके अलावा हिंडोली विधानसभा सीट से प्रभुलाल सैनी, सरदार शहर विधानसभा सीट से प्रहलाद सराफ, फुलेरा से श्री निर्मल कुमावत, दांता रामगढ़ विधानसभा सीट से गजानंद कुमावत, हिंडौन सीट हिंडौन विधानसभा सीट से श्रीमती राजकुमारी जाटव, बानसूर से श्री देवी सिंह, बाली विधानसभा सीट से पुष्पेंद्र सिंह, गुड़ा मलानी से के के बिश्नोई। गुड़ा मलानी पर लगातार कांग्रेस का कब्जा रहा है और ऐसे में गुड़ा मलानी में भारतीय जनता पार्टी ने कमल खिलाने के लिए के के बिश्नोई के नाम को दिया है। इसके अलावा रानीवाड़ा से नारायण देवल, सांचौर विधानसभा सीट जो एक महत्वपूर्ण विधानसभा सीट है और सांचौर विधानसभा सीट से BJP के उम्मीदवार श्री बन्नाराम, रेवदर विधानसभा सीट से जर्सी राम, पिंडवाड़ा से सम्माराम ग्रासिया, लाडपुरा से श्रीमती कल्पना देवी, सहाड़ा विधानसभा सीट से श्री लादूराम पितलिया, इसके अलावा सुमेरपुर विधानसभा सीट से श्री जोराराम कुमावत, इसके अलावा डी कुम्हेर विधानसभा सीट से डॉक्टर शैलेश या फिर सुभाष सिंह, यहाँ दो नाम आ रहे हैं, डॉक्टर शैलेश का भी और सुभाष सिंह का भी डी कुमेर विधानसभा सीट पर। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी इन नेताओं को, इन उम्मीदवारों को चुनावी मैदान में उतार सकती है, जैसा कि दैनिक भास्कर और राजस्थान तक की जो एक रिपोर्ट है उसमें ये साफ कहा गया है। उनके उनको आधार माना जाए तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी इन 40 विधानसभा सीटों पर जो मैंने आपको नाम बताए हैं, इन नामों से किसी को उम्मीदवार बना सकती है। दैनिक भास्कर की एक रिपोर्ट को साक्ष्य माने या फिर राजस्थान तक की रिपोर्ट को साक्ष्य माने तो इन 40 विधानसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने अपने उम्मीदवारों के नाम तय कर लिए हैं और इन 40 विधानसभा सीटों पर मेरे द्वारा बताए गए जो उम्मीदवार हैं उनको भारतीय जनता पार्टी चुनावी मैदान में उतार सकती है। खैर, भारतीय जनता पार्टी द्वारा इन 40 नेताओं को इन 40 विधानसभा सीटों पर मौका दिया जाता है तो क्या ये अपनी अपनी विधानसभा सीट पर चुनाव जीत पाएंगे? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इन संभावित उम्मीदवारों को लेकर के आपके क्या विचार हैं, अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बड़ी अपडेट, अगली न्यूज, अगली खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।